जो दिस सास्प्रवेली ब्रस्पट का बड़ा नान है गुरू ब्रह ब्रस्पट दश्चा बाबा क्या चेते हैं मुर्लियों में तुमारे सट्टे कौन सी दश्चा बेख रही है और कौन सी उतर रही है तो ब्रस्पट दश्चा अच्छी होती है जो हमें सीधा काने जाएगी जी जो ब्रस्पट दश्चा हमें कहां लेकर जाएगे और कितने जन्वों तक लेख रहे हैं यहां किसी का ब्रस्पत खराब होता है, तो कहते हैं, पीले कपड़े कहना, पेले की पुजा करना, उपुवास करना, ये दान करना, तो तुम्हारा ब्रस्पत फेवर में आ जाएगा, क्योंकि इस द्रस्पत खड़ात हो चाहिए तो सीजा विमेट पेहमता होता है सब कुछ खटम होने लगता है सोक शांती, संब्रदी, इमान, शान सब जाता है लेकिन जिसकी उनली के द्रस्पत दशा बहुत उच्छ वलटी की होती है उसमें गर्ज केस्री योग बनते हैं और गर्ज केस्री का मतलब है जिसके दरवाजे के सामरे गर्ज हाकी खड़े हो जिसके पास केस्री मतलब सेरो जजी शक्तियों और ये राजाओं के पास होती है यानि कि यह हुद दशा राजाई योग बनाती है गज केसरी योग बनाती है, इसलिए बाबा के देरे बच्छे, अब तुमारे माते पर कुन सी जशा बठी है? अब ब्रस्पत को अपने भीवन में लेने के लिए सबसके बेस्ट तरीका है, गुरुवार के दिन पर मुसर्द गुरु को राजी किया जाए। अगर खुद ब्रस्पत ब्रस्पन हो गया, अगर उसी प्रपाद्रिष्ट मुझे पढ़ गई, तो फिर किसी की ताकत नहीं कि कोई मेरी को बिगार सके। क्योंकि डिगरी को बनाने वाने की महर प्रपाद्रिष्टियम मुझे पढ़ शुकी है अब किसी की ताकत नहीं की कोई मेरी भिगा रसके पर तुम बेख्पिरस से बार बार एकी बात को दो रहूंगी आवश्यक्ता जिसकी है? भावन स्वार्त नहीं, कामना नहीं, इक्षा नहीं उसको प्रसन करना है तो नहीं स्वार्त बावन से करना है किसी के कहने से नहीं, किसी को देख करनें, कोई मनमें स्वार्त पेदा रखे नहीं, नहीं स्वार्त बावन से करना है